Hello everyone, welcome to the study concept computer GK की सीरीज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और ये इसका पंद्रहवा वीडियो है जिसमें कि मैं Computer GK का वो सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आ रहा हूँ जो कि यूपीएससी, MPPSC, आरबीआई, बैंक पीओ, vyapam और अन्य सभी एग्जाम्स, चाहे वो स्टेट पीएससी हो, सभी में Computer GK के क्वेश्चंस बनते हैं। कम से कम पाँच से लेकर दस क्वेश्चंस कंप्यूटर के आते हैं। तो आप सभी जो भी स्टूडेंट्स इन सभी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं वो मेरी इस सीरीज़ को पूरा कंप्लीट देखें। ये इसका पंद्रहवा वीडियो है और इससे पहले लगातार चौदह वीडियो मैं लेके आ रहा हूँ और हर रोज़ एक वीडियो अपडेट कर रहा हूँ। और अभी हाल ही में MPPSC और मध्य प्रदेश कांस्टेबल का भी नोटिफिकेशन आ चुका है और उसके भी फॉर्म भरना चालू हो गए हैं। तो वो सभी विद्यार्थी Computer GK के इस पार्ट को, इस सीरीज को पूरा देखें। और अगर मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप लाइक और शेयर भी करें और साथ में मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें लगातार Computer GK की सीरीज से जुड़े रहने के लिए, जिससे कि आपको जितने भी वीडियोज मैं बनाऊंगा उन सभी के नोटिफिकेशन मिलेंगे और लगातार देख पाएंगे। ध्यान रखिएगा, ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आपको मेरा स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल सब्सक्राइब करना है। तो चलिए शुरू करते हैं अगले 25 क्वेश्चंस Computer GK पर, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लीजिए, पहला क्वेश्चन आ गया आपके सामने। डीएनएस एक खालिस्तान है, क्या है? Distributed hierarchical naming system, vertical naming system, horizontal naming system या फिर क्लाइंट सर्वर सिस्टम। तो इसमें से सही उत्तर क्या है? तो वो है horizontal naming system. This is the correct answer, ठीक है ना। और डीएनएस ये होता है D for domain, N for name और S for system. Domain name system. किसी भी वेबसाइट के का नामकरण करने के लिए जो प्रोसेस होती है उसको बोलते हैं डीएनएस, ठीक है ना। डोमेन नेमिंग सिस्टम जो होता है उसको डीएनएस कहा जाता है। और ये हॉरिजॉन्टल होता है। किसी भी वेबसाइट का नाम हॉरिजॉन्टल लिखा जाता है, चाहे वो अमेजन डॉट कॉम हो या कोई सी भी वेबसाइट हो, वो हॉरिजॉन्टल होती है। तो this is called the horizontal naming system. अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने। टेलनेट सेवा के द्वारा हम खाली स्थान चलाते हैं, क्या चलाते हैं? नेट पर टीवी, रिमोट प्रोग्राम, केबल टीवी नेटवर्क या फिर टेली टेक्स्ट। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है? तो वो है remote program. This is the correct answer. जो टेलनेट होती है ये एक प्रकार का एक एंटीना होता है, ठीक है ना, जो कि बिना किसी केबलिंग के इसको ऑपरेट किया जाता है, ठीक है ना। एंटीना पे ही पूरा का पूरा जो सिग्नल है एंटीना के द्वारा मिलता है और इससे अपन रिमोट प्रोग्राम जो कि दूर से, ठीक है ना, सैटेलाइट के थ्रू जो प्रोग्राम्स आते हैं उसका टेलीकास्ट अपन टेलनेट के द्वारा करते हैं, ठीक है ना। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, वर्तमान में आईपी एड्रेस खालिस्तान होता है, फोर बाइट का, सिक्सटीन बाइट का, कोई सीमा नहीं है या फिर असाइन नहीं किया जा सकता। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है फोर बाइट का। This is the correct answer. जो आईपी एड्रेस होता है वो फोर बाइट का होता है। अगला क्वेश्चन आ गया, इंटरनेट खालिस्तान स्विचिंग काम में लेता है, कौन सी स्विचिंग को काम में लेता है, ये अपने को इसमें आंसर बताना है। ऑप्शन आपके सामने है पैकेट, सर्किट, टेलीफोन या फिर टेलेक्स। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है पैकेट। इंटरनेट पैकेट स्विचिंग काम में लेता है, यानी कि पैकेट के द्वारा डेटा को ट्रांसफर करता है। तो this is the process of the internet. Internet packet switching काम में लेता है। अगला क्वेश्चन आ गया, एचटीएमएल में एक लिंक को दूसरे यूआरएल के साथ जोड़ने हेतु खालिस्तान टैग काम में आता है। कौन सा टैग काम में आता है, यानी कि जो यूआरएल को एक साथ जोड़ने में कौन सा जो टैग है वो उपयोग में आता है, ये आपके सामने ऑप्शन, ऑप्शन दिए हुए हैं। बताइए इसमें से कौन सा टैग है जो कि काम में आता है। तो which one is the correct answer? तो इसका आंसर है A, this is the correct answer. अगले क्वेश्चन में बताना है इसमें से कौन सा एक आईपी एड्रेस है। ऑप्शन आपके सामने है, इन सभी ऑप्शंस में आईपी एड्रेस कौन सा है ये आपको बताना है। तो which one is the correct answer? तो इसका जो आंसर है वो है D, one nine two dot one six eight dot two four dot four three. This is the correct IP address. अगला क्वेश्चन आ गया, वेब को एक्सेस करने हेतु खालिस्तान प्रयोग आवश्यक होता है। कोई भी वेब को एक्सेस करने के लिए कौन सा प्रोग्राम की जरूरत पड़ती है? ऑप्शन आपके सामने है ब्राउजर, यूटिलिटी, बूट या फिर फायरवॉल। तो कौन सा आंसर इसका सही होगा? तो इसका सही आंसर है ब्राउजर। किसी भी ब्राउजर के थ्रू ही अपन किसी वेब को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे कि गूगल क्रोम हुआ, फायरफॉक्स हुआ, ठीक है ना, माइक्रोसॉफ्ट एज हुआ। तो इस तरीके के जो ब्राउजर होते हैं उसी में अपन किसी भी वेबसाइट का एक्सेस कर सकते हैं, खोल सकते हैं, उसे ओपन कर सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो ब्राउजर है। अगला क्वेश्चन आ गया, जब इंटरनेट डेटा आपका छोड़ता है तो वह सामान्यतः अपने गंतव्य स्थान पर जाने से पहले खाली स्थान पर जाता है। कहां पर जाता है? इंटरनेट बैकबोन पर, इंटरनेट एक्सेस पॉइंट पर, बेस स्टेशन पर या फिर कम्युनिकेशन सिस्टम पर। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा होता है? क्योंकि जब इंटरनेट अपना डेटा डेटा को छोड़ता है, डेटा जब इंटरनेट डेटा आपका छोड़ता है, ठीक है ना, यहाँ पे जो खाली स्थान है थोड़ा सा अधूरा है, यहाँ पे कैंपस आएगा, ठीक है ना, आपका जो कंपास है उसको जब छोड़ता है तब क्या आएगा इसमें? तो इसका जो सही उत्तर है, थोड़ा करेक्ट कर लीजिएगा क्वेश्चन को, ठीक है ना, कंपास छोड़ता है तो सामान्यतः है ना ये गंतव्य स्थान पर जाने से पहले खाली स्थान पर जाता है। तो कहाँ जाता है? तो इसका सही उत्तर है नेटवर्क एक्सेस पॉइंट, ठीक है, यहाँ पे एक कंपास आएगा यहाँ पर, ठीक है ना, जब इंटरनेट डेटा कंपास आपका यहाँ नहीं आएगा, ये यहाँ पर आएगा। जब इंटरनेट कंपास डेटा आपका छोड़ता है, नहीं, थोड़ा कंफ्यूजन है इसमें, कुछ ना कुछ गड़बड़ी है, थोड़ा सा करेक्ट करना पड़ेगा इसको। ये कंपास यहाँ नहीं आएगा, ये यहाँ आएगा, ठीक है। जब इंटरनेट डेटा आपका कंपास छोड़ता है तो सामान्यतः गंतव्य स्थान पर जाने पर नेटवर्क एक्सेस पॉइंट पर जाता है, ठीक है। दोस्तों आगे जाने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा Unacademy के बारे में। Unacademy लेकर आया है आपके लिए एक Free Plan जिसमें कि आपको एमपी के टॉप एडुकेटर से पढ़ने का सुनहरा, सुनहरा मौका मिलेगा और साथ ही साथ में आपको मिलेगा 500 से ज़्यादा free live classes every week with the doubt live, uh, doubt clearing, ठीक है ना। Free weekly mock test, free live quiz जो कि 20,000 से ज़्यादा रहेंगी और साथ ही साथ में आपको मिलेंगे 20 Free Live quizzes. इस Free Plan को अनलॉक करने के लिए, एक्सेस करने के लिए आज ही डाउनलोड करें Unacademy का ऐप और मेरा जो रेफरल कोड है HARDYALKUSHWAHA उसको यूज करें और इस Free Plan को अनलॉक करें। क्या आप अपनी तैयारी को मजबूत करने के लिए एक मॉक टेस्ट ढूंढ रहे हैं? तो Unacademy आपके लिए लेके आया है MPPSC Prelims full length test, जिसमें आपको मिलेंगे live mock test and access मिलेगा 20 से ज्यादा फुल लेंथ टेस्ट, जो, जो भी मॉक टेस्ट हैं उनका, जो कि पिछले महीने ही लाए हुए हैं। और यही नहीं, टॉप 3 जो रैंकर्स होंगे उनको मिलेगा Unacademy का 1 मंथ का फ्री सब्सक्रिप्शन प्लान। तो आज ही अपनी जीत की तैयारी दर्ज करें Unacademy के साथ में। आइए अब जान लेते हैं Unacademy के प्लस बैचेस के बारे में, जो आपकी हर जरूरत के लिए एकदम परफेक्ट हैं। जी हाँ, अब Unacademy के साथ आप अपने प्रिपरेशंस की जरूरत के हिसाब से अपने बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं और अपनी MPPSC Prelims 2020 के लिए सिलेक्शन पक्की कर सकते हैं। ये सारे बैचेस बहुत ही जल्दी शुरू हो रहे हैं। आप अपनी प्रिपरेशन में जहां भी हैं आपको बहुत ही ज्यादा मदद करने वाले हैं। तो आइए जानते हैं इन सभी सब्सक्रिप्शंस के बारे में और इन सभी बैचेस के बारे में। जो भी विद्यार्थी Prelims 2020 क्लियर करना चाहते हैं ध्यान से सुने। आपकी तैयारी के लिए Unacademy लेकर आया है 60 डेज का crash course with MCQ series practice के लिए। थ्योरी लाइव revision दिन में और सब्जेक्ट वाइज जो लाइव MCQ series है वो रात में होगी। और साथ ही साथ में आपको टॉप एडुकेटर्स के द्वारा लाइव कोर्स और पीडीएफ नोट्स भी मिलेगा। और उसके साथ में आपको मिलेगा 20 से ज्यादा full length test with live test paper analysis on every weekend. ये बैच स्टार्ट हो चुका है 14 जनवरी को, तो आज ही जाकर इनरोल करें और अपनी तैयारी को पक्की करें। क्या आपका थ्योरी का revision हो गया है और आपको सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यू का revision चाहिए? तो आपके लिए Unacademy लेके आया है 60 days revision batch course through subject wise MCQ series. इसमें आपको सब्जेक्ट वाइज एमसीक्यू सीरीज का revision होगा और हर क्लास के बाद में आपको इसके नोट्स भी प्रोवाइड कराए जाएंगे।
यह बैच भी स्टार्ट हो चुका है 14 जनवरी से, तो ज्वाइन करने में बिल्कुल भी देरी ना करें। और इसका जो लिंक है वो मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, वहां से आप उसको सब्सक्राइब कर सकते हैं। क्या आप MPPSC की तैयारी शुरू कर रहे हैं और डेडिकेटेड गाइडेंस चाहते हैं? तो मैं आपके लिए foundation batch for MPPSC prelims and mains के लिए रिकमेंड करूंगा, जो कि स्टार्ट हो रहा है 19 जनवरी से। यह 10 मंथ का कोर्स है, इसमें आपको मिलेगी live classes with top educators, साथ ही साथ आपको मिलेगा पीडीएफ revision नोट्स और वीकली मेगा क्विज। इस कोर्स का लिंक भी मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। आप अपने सपने साकार करें Unacademy के साथ में। क्या आप अपना revision अपनी स्पीड में चाहते हैं और revision आपका पहले से चल रहा है, तो आप अपने revision के लिए Recorded revision batch join करें। संपूर्ण ज्ञान में आपको सारे Recorded revision सेशन मिलेंगे, जहां आपको आपके पेस के हिसाब से आप पढ़ सकते हैं और साथ में आपका डाउट भी आप क्लियर कर सकते हैं। और संकल्प बैच में आपको मिलेगा डेडिकेटेड doubt clearing आपके revision को बूस्ट करने के लिए। Revision is very important, तो आज ही इस बैच को ज्वाइन करें और एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको पूरा एक्सेस मिल जाएगा। जिन लोगों ने Prelims क्लियर कर लिया है उन सभी विद्यार्थियों को मेरी तरफ से मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशंस, बहुत बहुत बधाई। अब अपनी मेंस की तैयारी में बिल्कुल चूक ना करें। आप लोगों के लिए Unacademy लेके आया है स्वप्न पूर्ति बैच, जिसमें कि आपको 35 दिनों में MPPSC मेंस की कंप्लीट प्रिपरेशन कराई जाएगी with dedicated answer writing practice के साथ में। तो आज ही अपनी सफलता की सीढ़ी को एक कदम और आगे बढ़ाएं Unacademy के साथ में। Unacademy के सब्सक्रिप्शन के लिए बस आपको प्ले स्टोर से Unacademy का लर्निंग ऐप डाउन कर, डाउनलोड करना है और इसमें अपना जो गोल है MPPSC एंड vyapam चूज करना है और प्ले प्लस सब्सक्रिप्शन में जाकर आप मन चाहे जो भी कोर्सेस हैं उसमें आप एनरोल करें और गेट सब्सक्रिप्शन का जो बटन है उसको आपको क्लिक करना है। इंस्टेंट 10% का फीस में डिस्काउंट पाने के लिए मेरा रेफरल कोड HARDYALKUSHWAHA, जो कि कैपिटल लेटर में रेड कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, उसको आपको एंटर करना है। तो देर किस बात की है दोस्तों, आज ही डाउनलोड कीजिए Unacademy का लर्निंग ऐप और MPPSC एंड vyapam को क्रैक करने के लिए तैयार हो जाइए। Let's crack it. अगला क्वेश्चन आ गया, Amazon.com निम्न मॉडल का एक प्रकार है, कौन सा प्रकार है? B to B, B to C, C to C या फिर सी टू बी। तो इसका आंसर कौन सा है? तो इसका आंसर है second, B to C. This is the correct answer, buyer to customer. ठीक है, बायर टू कस्टमर ये इसका फुल फॉर्म होता है। तो Amazon.com buyer to customer यानी कि बी टू सी का एक मॉडल है।
अगला क्वेश्चन आ गया, triple P, P P P का पूरा फुल फॉर्म क्या है? Print to print protocol, point to point protocol, point to print protocol या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है point to point protocol. This is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, इंटरनेट एड्रेस खालिस्तान के द्वारा दिया जाता है। T E T F S, I I I, I E E E या इंटर एन आई सी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर कौन सा है? जो इंटरनेट एड्रेस है वो इंटर एन आई सी के द्वारा दिया जाता है। This is the correct answer. अगला क्वेश्चन, डब्ल्यू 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 के आविष्कारक कौन थे? यानी कि डब्ल्यू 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 जो कि वर्ल्ड वाइड वेब कहलाता है, इसका आविष्कार किसने किया था? बिल गेट्स ने, रॉबर्ट टेननबॉम ने, टिम बर्नर्स-ली ने या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है सी, टी टिम बर्नर्स-ली ने इसका आविष्कार किया था, जो कि W W W world wide web का। ठीक है, this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, वेब डिजाइनिंग में किस भाषा का प्रयोग किया जाता है? C plus plus, Fox Pro, H T M L या T F T M L. तो कौन सा आंसर सही है इसका बताइए। तो इसका सही आंसर है D, H T M L. This is the correct answer. Web designing में एच टी एम एल जो लैंग्वेज है उसका उपयोग किया जाता है, जिसका फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। ठीक है, this is the full form of H T M L और इसी से पूरी वेब डिजाइनिंग की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया, निम्न में से एक वेब ब्राउजर है, Netscape, world wide web, launcher या फिर वेब क्रॉलर। तो इसमें से कौन सा है जो कि एक वेब ब्राउजर है जिसमें कि वेबसाइट ओपन की जाती है? तो वो है Netscape. This is the correct answer. ठीक है ना, नेटस्केप भी है और भी है जैसे कि मोजिला, जो मोजिला होता है वो भी है, और इंटरनेट एक्सप्लोरर, ठीक है, और माइक्रोसॉफ्ट एज जो कि अभी नया आया है, साथ में गूगल क्रोम। तो ये सारे वेब ब्राउजर हैं जिसमें कि वेबसाइट ओपन की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आ गया, डॉट नेट किस कंपनी का प्रोडक्ट है? डॉट नेट जो सॉफ्टवेयर है वो किस कंपनी का प्रोडक्ट है? सन, ओरेकल, माइक्रोसॉफ्ट या फिर एडोब। तो इसका सही उत्तर कौन सा है ये आपको बताना है। तो इसका सही उत्तर है माइक्रोसॉफ्ट। जो डॉट नेट है वो माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है। माइक्रोसॉफ्ट डॉट नेट में ही सारे प्रोग्राम्स को क्रिएट करती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वेब मानक कौन बनाता है? वेब के जो मानक हैं, जो कि रूल्स हैं, वो कौन बनाता है? Microsoft, the world consortium, the world wide consortium या फिर गूगल या फिर मोजिला। तो इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है B, the world wide consortium. ये वेब के मानक यानी कि रूल्स डेवलप करता है। अगला क्वेश्चन आ गया, इंटरनेट के माध्यम से आपके कंप्यूटर में अनाधिकृत एक्सेस वर्जित करना खालिस्तान के मुख्य उद्देश्य हैं। पॉपअप अवरोधक, फायरवॉल, स्पायरवेयर अवरोधक या फिर स्पैम हत्यारा। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है? तो सिंपल सा है, जो भी इंटरनेट में अनाधिकृत एक्सेस करता है उसको रोकने के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर उपयोग होता है? वो होता है फायरवॉल। एक फायरवॉल होती है जो कि एक प्रकार का एक सुरक्षा कवच होता है, जो कि जो भी अनवांटेड वायरस होते हैं या फिर कोई भी ऐसे क्या बोल सकते हैं जो कि कंप्यूटर को क्षति पहुंचाते हैं, कंप्यूटर को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है ना, उसको हैक कर लेते हैं, उन सभी के लिए ये फायरवॉल एक प्रोटेक्शन होता है जिससे कि कंप्यूटर प्रोटेक्ट रहता है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, निम्न में से कौन सा एक विशिष्ट वेब पेज और उसके वेब पर कंप्यूटर की पहचान करता है? वेबसाइट, वेबसाइट पता, यूआरएल या फिर डोमेन नेम। बताइए इसका आंसर कौन सा है? तो इसका जो सही उत्तर है वो है डोमेन नेम। डोमेन नेम ही है जो कि किसी पर्टिकुलर वेब पेज की एक पहचान बताता है कि वो पर्टिकुलर वेबसाइट है, जैसे कि अमेजन डॉट कॉम है या फिर गूगल डॉट कॉम है। तो पर्टिकुलर वेबसाइट को आइडेंटिफाई करने के लिए डोमेन नेम ही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो this is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया, ईमेल पतों को खाली स्थान के चिन्ह यूजर से नाम को आईएसपी से अलग करता है। बताइए, at the rate, N percent, at the rate, at the rate, percentage या फिर स्टार। तो इसका आंसर कौन सा है? तो इसका सही आंसर है एट द रेट. ठीक है ना, आपने देखा होगा किसी भी ईमेल में, ठीक है ना, A B C at the rate site dot com ऐसा होता है ना, या फिर Amit at the rate Gmail dot com ऐसा होता है ना। तो इसमें जो एट द रेट का साइन है ये उस पर्टिकुलर आईएसपी को अलग करता है, यानी कि पर्टिकुलर वेबसाइट्स का ये ईमेल आईडी है। ठीक है, तो this is the correct answer at the rate. अगला क्वेश्चन आ गया बीसवां, टेक्स्ट में वर्णित मेल सर्वर प्रोटोकॉल का उपयोग करता है कौन? H T T P, F I T, P O P या फिर एस एम टी पी। तो इसका जो सही उत्तर है वो कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है पी ओ पी। पी ओ पी जो होता है वो टेक्स्ट वर्णित मेल को सर्वर प्रोटोकॉल का उपयोग करता है। तो this is the correct answer, POP, popup mail जिसे बोलते हैं। पॉपअप मेल जो होता है ये जो सर्वर के द्वारा जो मेल होता है उसका प्रोटोकॉल कहलाता है, ठीक है ना, पीओपी मेल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है इक्कीसवां, एक बड़े समूह में एक ही समय ईमेल भेजने के लिए खालिस्तान सॉफ्टवेयर का उपयोग हो सकता है। लिस्ट सर्वर, ग्रुप एनालिसिस या फिर मेल सर्वर। इसका सही उत्तर क्या है? तो इसका सही उत्तर है लिस्ट सर्वर। एक ही साथ एक ही समय में, ठीक है ना, एक बड़े से ग्रुप में अगर ईमेल को सेंड करते हैं तो उसके लिए लिस्ट सर्वर सॉफ्टवेयर जो होता है उसका उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन आ गया, अवांछित वाणिज्यिक ईमेल को सामान्यता के नाम से जाना जाता है। जंक, होजेक्सिस, स्पैम या हाइपर टेक्स्ट, जो कि एक अवांछित कमर्शियल ईमेल होते हैं उसको जंक ईमेल की तरह या फिर स्पैम, स्पैम बोल सकते हैं, spam is the correct answer, spam mail कहलाते हैं, ठीक है ना, this is the correct answer. अगला क्वेश्चन, एक न्यूज ग्रुप पर एक संदेश के साथ उत्तरों को अक्सर कहा जाता है। जो उत्तर, उत्तर होते हैं, उत्तरों को, उनके जो आंसर होते हैं उनको क्या कहा जाता है? पोस्ट, लिस्ट, थ्रेड या फिर कमेंट, बताएं। तो इसका जो सही उत्तर है वो है C, thread. Thread is the correct answer. अगला क्वेश्चन आ गया आपके सामने ट्वेंटी फोर्थ, इंटरनेट प्रारंभिक तौर पर इस सरकारी एजेंसी की परियोजना थी। अरपा, एनएसएफ, एनएसए या फिर एफसीसी। बताइए किसकी ये प्राइवेट परियोजना थी? This is the option you have. तो इसका जो सही उत्तर है वो है अरपा। अरपा की, अरपा सरकारी एजेंसी, एजेंसी की प्रारंभिक तौर की ये परियोजना थी, ठीक है, इसको आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन 25 और इस वीडियो का ये आखिरी क्वेश्चन है और इसमें पूछा गया है प्रोटोकॉल एक वेब पेज को दूसरे वेब पेज से जोड़ने के लिए जो समर्थन करता है वो क्या कहलाता है? एक वेब पेज को दूसरे वेब पेज से कनेक्ट करने के लिए कौन सी इसमें से ऑप्शंस हैं जो कि इसका फेवर करते हैं? H T M L, I P, H T T P या फिर एफ टी पी। तो which one is the correct answer? तो इसका जो सही उत्तर है वो है H T T P, H T T P, ठीक है ना। इसी से अपन वेबसाइट्स को आ, के पेज से कनेक्ट होते हैं, ठीक है ना। Hyper transfer, hyper, hyper text transfer प्रोटोकॉल ये कहलाता है ये, ठीक है ना, एच टी टी पी, ठीक है ना। ये किसी वेबसाइट पे भी आपने देखा होगा, सबसे पहले एच टी टी पी लिखा रहता है, फिर कॉलन लगा रहता है, फिर यहाँ से W W W dot A B C dot com आता है। तो this is the initial syntax of the website. तो ये थे पूरे 25 क्वेश्चंस जो कि मैंने आपको इस वीडियो में Computer GK की सीरीज में रखे। वीडियो कैसा लगा कमेंट करें, लाइक करें, साथ में शेयर करें और लगातार मेरी इस जीके की सीरीज के साथ में बनने के लिए आप मेरा चैनल स्टडी कॉन्सेप्ट सब्सक्राइब कर लें ऑल नोटिफिकेशन के साथ में, जिससे कि आपको मेरे वीडियो के सारे के सारे नोटिफिकेशन मिलेंगे और सभी वीडियोस आप देख पाएंगे। मैं इसी के साथ साथ MPPSC के भी वीडियोस ला रहा हूं। MPPSC के नवीन पाठ्यक्रम जो भी नया सिलेबस है उसके अकॉर्डिंगली पूरा का पूरा चैप्टर्स वाइज, पूरे टॉपिक वाइज मैं वीडियो लेके आ रहा हूं, तो उनको भी आप बिल्कुल देखें। और साथ ही साथ में मध्य प्रदेश जीके की एक स्पेशल सीरीज चल रही है जिसमें कि मैं टॉपिक वाइज बड़े ही गहराई से हर क्वेश्चंस को एनालिसिस कर रहा हूं, तो उसको भी आप जरूर देखें। साथ ही साथ में कांस्टेबल सीरीज भी चल रही है, मध्य प्रदेश कांस्टेबल के जो पिछले पेपर हैं उसका भी एनालिसिस चल रहा है, तो उसको भी आप जरूर देखें। तो लगातार मेरे इन सभी सीरीज के साथ में बने रहने के लिए मेरे स्टडी कॉन्सेप्ट चैनल को ऑल नोटिफिकेशन के साथ में आप सब्सक्राइब कर लें। तो इसी के साथ में मैं अपना ये वीडियो समाप्त करता हूं। अगला Computer GK का कल फिर आपको मिलेगा वीडियो अगला। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।